नमस्कार दोस्तों मेरा नमबी जैक मार आप देख रहे हिंदी स्टोरी पिटारा यूटूब चैनल को तो चलिए दोस्तों डैमन कोमिक्स में चचा चोधरी की संदार कोमिक्स को सुरू करते हैं जिसका नाम है चचा चोधरी और राका का क्रोध तो आप देख सकते हैं इसका क पंग्ची के ज़्यादा करीब ना जाओ अगर उसे सक हो गया तो कबूतर उड़ जाएगा वो उस स्टोर में गया है हमें उसके आने का इंतिजार करना चाहिए कुछ देर बाद उमीद है ये गिफ्ट मेरी गल्प्रेंट रीटा को अच्छा लगेगा तुम्हें इस गाड़ी में नहीं उसमें बैठना है मुझे कहां ले जा रहे हो चुप गोंजा लड़के के बापू को फोन लगाओ मॉबाइल बजा सेट रहे तुमने हमें दस करों रुपे नहीं भीजवाएं उसका नतीज़ा यह हुआ कि हमें तुम्हारा बेटा अप्रहन करना पड़ा जूट लो अपने मिक्की की आवाज सुनो बापू सेट यकीन हो गया दस करों में तुम्हारा बेटा छुटेगा रकम कहां पहुँचानी है यह हम बाद में बताएंगे हमारा ये मिशन कामयाब होगा साबू इधर तुम लस्ती पी रहे हो उधर तुम्हारी चाची बीनी गुस्ते में फिर रही है वो ना जाने कहां गये ऐसे गायब होते हैं जैसे समुंदर में मचली बापरे अजी सुनते हो साधी के बाद और किया ही क्या है महाबारट टीबी पर किस वक्त आता है हमारे घर में तो वो 24 सो घंटे होता है चचा चोधरी डांकू पोर्टपोल ने मेरे बेटे मिक्की का अपरहन कर लिया है और उसके रिहाई के लिए वो दस कड़ोर मांगता है बदमास मेरे बेटे को मार देंगे उसे बचा लीजिए अपना मोबाइल मुझे दो कुछ देर बाद मोबाइल फोन की घंटी बसती है फोन की रिंग बजी से ट्राए कल सबेरे नो बजे हाईवे पर ब्रीज पार आम के पेड़ के पास दस कड़ो रुपया ले आओ तुम्हें वो मिल जाएगा चोधरी क्या तुम भी डाकूओं की भासा बोलने लगे मिक्की को बचाने का यही एक रस्ता है जाकर पैसे का इंतिजाम करो कल सबेरे हमें निकलना है दूसरे दिन सुभा डग डग इस पीट पकड़ो हमें वहाँ वक्त पर पहुँशना है उनके बताय पूल पर से हम गुजर रहे हैं क्या पैसे लाए हो वहाँ बेर के नीचे प्रुपे उसे भरा बैग रखा है हजार के नोटों से भरा बैग गोंजा लड़के को अजात कर दो जाओ डैडी उठाओ ओ बैग रस्ती से बंधा है कहां ले जाते हो उसे किल हिम फिर हम पैसा ले जाएंगे मचडो बड़े उर रहे थे धड़ाक स्रीमान अपने बेटे और धन दोनों को समाल लिए ठैंक्स चाचा जी चलिए आपका बैग मैं आपके ओफिस तक छोड़ा हूँ पुर्फे सर्जाक अपनी लेब रोट्री में अगर ये एक्सप्रिमेंट का मयाब रहा तो इससे मानो जाती को मदद मिलेगी डिंग डाउं अरे भाई आता हूँ उतावले मत हो जोसी जाग मेरे कंप्यूटर में वाइरस आ गया है क्या मैं तुम्हारा इस्तमाल कर सकता हूँ मैं तुम्हारा साथ नहीं दे पाऊंगा एक इंपोर्टेंट एक्सप्रिमेंट में बीजी हूँ ओ ये क्या पॉर्फेसर जोसी से अचानक एक साइट ओपन हो जाती है हजारो लाइट इयर्स दूर अंत्रिक्ष में छोड़े गए सेटलाइट में हरकत होती है कैप्सूल में राका आज बंदिगरी हर रोज से अलग रास्ते पर जा रहा है ओ अजीबो गरीब हरकत हो रही है प्रित्वी पर अंत्रिक्ष से संपर्क अस्थापित हो गया है कुछ और सिंगनल्स उधर प्रफेसर मुझसे अचानक कोई गलती हो गई है और कोई ध्रुम के तू अंत्रिक्ष से जमीन पर आगी रहे जितना तुम सोचते हो उससे वो कहीं ज़्यादा खतरनाक है वो खुंखार राका है मैंने जाल डाल दिया है उसमें काफी मचलिया पकड़ी जाएंगी कुछ देर बाद लगता है मचलिया फसी है जाल भारी हो गया है खीचो और खीचने पर ओ आओ नाओ छोटी है मगर ये मुझे किसी तरह किनारे पहुँचा देगी जमीन पर कुट्टे का रोना असूब होता है ये किसी आने वाली दुर्गटना की तरफ किसारा है चचा चोधरी एक बुरी खबर है राका अंत्रिक से लोट आया है पता नहीं वो कहा होगा बदबू अपने को छुपा नहीं सकती प्रुफेसर धेर सारे रन बनेंगी वो संचेरी बनाएगा कौकरोच सोर मचा रहे है सटाक बॉल बाउंडरी के बाहर चक्का मैं इस दुनिया को खत्म कर दूँगा धड़ाक तुमने राका के सिर पर बॉल मारी तुमें सजा मिलेगी उसे बाहर निकालो वो खेल में बिगन डाल रहा है उसे निकालो चक्का धड़ाक रुक जाओ वो आगे बढ़ रहा है सोठी रट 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 अचमभा उस पर गोलिया असर नहीं कर रही जाओ धड़ाक मैं सब को कुचल दूँगा जान बचाओ भागो एक बिसाल आत्मी ने किरकेट ग्राउंड में उत्पात मचाया और भीर में कईयों को मार किराया वो तो राका है चाचा जी वो वहसी अंत्रिक्ष से वापस कैसे आ गया इसका जवाब प्रोफेसर जाक के पास है साबू आओ चले प्रोफेसर ने हमें अंधकार में रखा असलियत का तब तक पता नहीं चलेगा जब तक हम उससे मिल नहीं लेते दोस्त जाक क्या तुमको पता है कि खुंकार डाकुरा का जमीन पर आ गया है हाँ पता है क्या तुमें ये भी पता है कि पिछली बार हमने उसे कितनी मुश्किल से पकड़ा था हाँ मुझे सब याद है तब वो अंतरिक से कैसे पहुचा तब वो अंतरिक से कैसे यहाँ पहुचा तुम अकेले कंप्यूटर की प्रोग्रामिंग जानते थे मेरे पीछे आओ उस डौन को यहाँ लाने की महरवानी एस्ट्रोनॉमर जोसी ने की है मैं मानता हूँ कि मुझसे भारी भूल हुई है मिश्टर जोसी क्या तुम जानते हो कि तुमारे एक भूल ने सारी दुनिया की अबादी को खतरे में डाल दिया है राका राका किंको रोसा का सलाम तुमें किर्केट फिल को तहसनेस करते देखा अगर हम सेखेंड करें तो दुनिया जीत सकते हैं परिशान ना करो वरना मुंडी उड़ा दूंगा दुनिया जीतने के लिए तुम्हे कुछ लोगों के मदद चाहिए होगी और इस काम के लिए रोसा से अच्छा तुम्हे और कौन मिलेगा उसकी बात में दम है तुम्हे हमारी चीफ लेडी हैरान से मिलना होगा एक बात याद रखो अगर तुम्हारी बात गलत निकली तुस सारे गेंग को उड़ा दूँगा ओहो मेरे लिए ये दर्बाजा छोटा है जुक कर अंदर चले आओ अंदर जाने का मुझे एक दूसरा तरीका भी आता है कडम तुमने हमारी दिवार तोर दी अब वो हमारी और्गेनाजेशन का मेंबर है मैं दुनिया को फटह करने आया हूँ लेकिन पहले तुम्हें सबूत देना होगा कि तुम उसके लिए सक्छम हो अगर तुम टेस्ट में खरे उतरे तो हमारा अगला कदम वही होगा जो तुमारा सपना है मुझे क्या करना होगा इस पॉप स्टार जकीरा का अप्रहन रोसा एक मामली लड़की को तुम इतने लोग क्यों ने उठा लेते इसका जबाब कुछ देर में तुमें खुद बखुद मिल जाएगा राका जकीरा ही या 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 पार में बैठे उसे हरब ले बेवी तुम मेरे साथ चलोगी दूर हटो वो बढ़ता चला जा रहा है सूठी रट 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 ओ उस पर गोलिया असर नहीं कर रही क्योंकि मैंने चक्रमाचारे की औस्दी पी रखी है मैं मर नहीं सकता बुम चलो तुम्हें लेडी हेरान नहीं याद किया है ऐसा कोई काम नहीं जिसे राका ना कर सकता हो लो इसके बदले में जितना पैसा चाहो तुम्हें मिल सकता है धब मैं इसके टुक्रे टुक्रे करके कुत्तों के आगे डालूँगी इसके लिए म्यूजिक प्रोग्राम में मुझे घुस्ते नहीं दिया गया और मेरी बेजिती हुई जाल में फसी चीडिया की तरह फड़ फड़ाओ सटाक उसे मार गिराओ रुको मैं खुबसूरती का कद्रदान हूँ तुम उसे खत्म नहीं कर सकती मैं समझा था कि तुम लड़की का अपरहन पैसों के लिए करवा रही हो मुझे मुफट औरते बिलकुल पसंद नहीं धड़ाओ मच्छड उड़ गएं तुमें कोई खत्रा नहीं तुम मेरी रानी बन कर रहोगी मैं तुमें दुम्हें दुनिया के सारे आराम दूँगा भुचार से बचें सुनामी में फसें चाचा जी आकिर हमें राका से कवराहत मिलेगी अब वो जकीरा को उठा कर ले गया है पॉप स्टार के चाहने वालों ने दंगे फसाद सुरू कर दिये हैं इंस्पेक्टर मोजा हम उसे छुडाने की कोशिस करेंगे पहले हमें घटनास तल पर पहुँचकर सुराग ढूरना होगा सर इस जगह से उस सिंगर को उठाया गया था हल चल में जकीरा का सुख गिर गया रोकेट उसकी एसमेल ले रहा है वो हमें मुझरिम तक पहुँचाएगा हमें जानवर के पीछे जाना चाहिए राका को काबू करना नदी के बहाओ को कंट्रोल करने से ज़्यादा मुस्किल है बचाओ ये वहसी मुझे ले जा रहा है राका तुमारी आजादी सारे बिस्व के लिए खत्रा है बुट्टे तुमने मुझे कई बार मुक्सान पहुचाया है तुमारा जिंदा रहना मेरे लिए खत्रा है इसलिए तुम्हें नरक जाना होगा धाएए ओ गोला एक इमारत पर लगता है कडम सियार तुमारी ये हिम्मद वो ज्वालम की फटा लगता है आज साबु को गुस्ता आया है उधर पहले मैं तुमसे निपड़ता हूँ धाएं धाएं साबु बचो और साबु का ये कराटे का बार राका पर पड़ता है धड़ाग मेरी मेधा टकर को जेलो ओह जकीरा राका का हंतियार उठाती है मैंने उसे हिट किया धाएं मैंने इस दुष्ट का सिर अलग कर दिया ये तुम समझती हो मगर परिशानी ये है कि वो मर नहीं सकता राका का जिस्म दोबारा जुड़ जाता है हुँ हुबा साबू उसको छोड़ना नहीं साबू अपनी सारी मासपेशियों की दाकत इखटी करता है और राका को उठा लेता है उसे मुला लोहार के पास ले चलो मुझे नीचे उतारो नीचे उतारो मुला लोहार मुला राम एक खुंखार जानवर को बंद करने के लिए बड़ा ड्रम चाहिए चचा चोधरी आपकी सेवा के लिए मुला हर्दम हाजीर है ये पानी का टैंक एक बड़ी फैक्टरी के वर्कर्स के लिए बनाया था आप चाहें तो इस ते काम चला सकते हैं और राका को साबू उस पानी के टैंकी में डाल देता है मैंने धक्कन लगाकर उसे बंद कर दिया है जब तक वो अंदर रहे गा बाहर सांती रहेगी टैंक के अंदर मुझे बाहर निकालो वो अंदर उत्पात मचा रहा है भारी टैंक भी सुखे पत्ती की तरह हिल रहा है उस्ताज जी टैंक गिर पड़ा और खुल गया धड़ाम मैं उस राक्षस के सिर पर हटोड़ा दे मारूंगा गुस्ताग कीडो तुम्हें पता नहीं अपने बादसा से कैसे बोला जाता है ये लो कलंग रहम बाबा गुल तुमको मैंने हमेशा पूजा की है क्योंकि तुम जमिन पर सैतान के इकलोते परते नी धी हो तुमारे खून में नफरत का परवा है पताओ मैं प्रित्वी का सुल्तान कैसे बन सकता हूँ राका तुम प्रित्वी फतार नहीं कर सकते तुम सरीर से बड़े हो पर दिमाग से छोटे हो तुम में सामर्थ है, ताकत है, मगर प्लानिंग नहीं मुलकों के प्राइम मिनिस्टर को बंदी बनाओ, सारे दुनिया पर तुम राज्य करोगे बाबा गुल, सुक्रिया प्राइम मिनिस्टर का कैबल केड सर, पार्लियमेंट में आपको विरोधी दल की बहस का जवाब देना है जब तक हमारे पस बहुमत है, वो मेरी गवर्मेंट नहीं गिरा सकते जब तक तुम इस देश को मेरे हवाले नहीं करते, तुम मेरे मेहमान रहोगे बुम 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 वाह, निसाना सही लगा, बुम इसमें प्राइम मिनिस्टर कौन है, मैंने तो कभी उसकी सकल नहीं देखी हमारे प्राइम मिनिस्टर, मैंने उनको टीमी पर देखा था लगता है वो घायल हो गए है, यहीं है वो बच्चों ने पहचान लिया, तुमारी गौर्मेंट गिर गई जब तक तुम इस देश को मेरे हवाले नहीं करते, तुम मेरे मेहमान रहोगे क्या बेवकुफी जैसी बाते करते हो साबू, आगे मुझे गरबर लगती है हाँ चाचा जी, मुझे राका की सकल दिखाई दी, सैद वो बाहर आ गया है राका, इस बार तुमने वो काम किया है, जिसके लिए पूरा राश्ट तुझे माफ नहीं करेगा जो मेरे रास्ते में आएगा, मैं उसे खत्म कर दूँगा पहले इसका स्वाच चको, धड़ाक, ओ, तुमने मुझे हिट किया, बंक, ओ, बच गया धड़ाक, लो, अब मेरे बाएग का स्वाच चको, साबू, होसियाल, वो पलट कर वार करेगा मेरा बाएग ज़्यादा भारी है, खटाक, मैं तुमारा खून पी जाओंगा वो बाएग का था, ये दायाँ हाथ का लो, खटाक, साबू, फर्मूला नमर दो सो चार साबू अपनी भाजूओं का पूरा जोर लगाता है और राका को धकेल देता है ये लो, मेरा धायाँ पैर, तुमने काफी फुदक लिया, अब तुम मेरी जकर से नहीं निकल सकते हूँ, हुबबा, साबू, सैतान को ट्रक में डालो, मुझे छोडो, राका को डॉक्टर जाक के पास ले जाना है, वही इसका हल बताएंगे चाचा जी, अब उस सैतान का क्या करना है, प्रोफेसर डांको को कहीं अस्ताइब बंद करने का रास्ता बताएंगे क्या वो जेलर है, जो राका को बंद रखेगा, नहीं, साइंटिस्ट का दोस्त उस मुसीवत को धर्दी पर लाया था, वही इसका कोई हल बताएगा चाचा चोधरी, क्या अभी भी तुम नराज हो, मैंने तुम से अपनी गल्ती के माफे मांग ली थी, बस सब ठीक है प्रोफेसर, हमने राका को पकर दिया है, तुमने सिर्फ वो जगा बतानी होगी, जहां वो हमेशा के लिए पढ़ा रहे, और अजादी की तरफ ना आए उसी लहरे डांको को अपने में समा लेगी, डगडग धीरे चल रहा है, क्या वो ठक रहा है, नहीं उस पर बोज बढ़ गया है, अंदर राका और बाहर तुम, मैं तुम को मा ढालूंगा, बाहर आओ, साबू उसे जल्दी बांधो, लहर आ रही है, साबू भागो, नहीं त समंदर में ले जाकर छोड़ देती है, बीनी, खाना दो, बड़ी भूक लगी है, तुम लोग तो ऐसे डरे हुए हो, जैसे भूत देखा हो, तो चलिए, इसी के साथ, चाचा चौदरी और राका का क्रोध कॉमिक्स यहीं समाप्त होती है, तो चलिए, इसकी अगले स्टोरी सुरू करते हैं, जिसका नाम है अमुले बिल्ली, एसकेम, मर्डर, डकैती, अगवा, सारा न्यूज पेपर ऐसी खबरों से भरा है, पता नहीं दुनिया कहा जाएगी, बंक, ओ, बीनी, क्या तुमने कुछ कहा, नहीं, वो बंदुग की आवास थी, हमारा रोकेट कहा है, अधर से आई थी, रोकेट, तुम इतनी दहसत में क्यों हो, अरे रे, विजवान जानवर को क्यों मारना चाते हो, मेरे रास्ते से हट जाओ, सहर में अवारा कुटे बहुत हो गये है, मुनसिपल कॉर्परेशन ने जिन्दा या मुर्दा कुटा लाने पर 500 रुपय इनाम र दे जाओं का, कुटा इस घर के अंदर गया है, ओ, तुमने मेरे रोकेट को परिसान करने की हिम्मत कैसे की, वो बन, जिस मुर्थी की ये तस्वीर है, उसे म्यूजियम से ले उड़ना है, जरा मुझे, उसे मुझे दिखाना, रोनो, एक मामली बिल्ली, म्यूजियम में और किम्ती चीजे, जैसे पुराने जेवरात होंगे, ये महारानी कोट कोपर की बिल्ली थी, जिसे वो बहुत प्यार करती थी, जब ये जान बर मरा, तो महारानी ने उसकी सोनी के मुर्थी बनवाई, जिसकी आखों में कड़ोरों रुपए के दो हीरे फिट है, तब सचमुच वो मूर्थी हमें अमीर बना देगी, हम अपनी मंजिल पर आ गए हैं, अगर कोई बिखन डाले, तो गोली मार देना, कोई अपनी जगा से हीलेगा नहीं, धाएं, मुझे सिर्फ ये मूर्थी चाहिए, अरे रुको, जो कोई हमारे काम में धखल देता है, रोनो उसका भेज उड़ा देता है, उससे नुकसान तुम्हारा ही होगा, जिस तरह हिटलर का डूप्रिकेट था, उसी तरह हर किंती चीज की नकल होती है, तुमारे हाथ में वही है, तो फिर असली मूर्थी कहा है, वो उस कमरे में सुरक्षी थे, तो फिर मैं यहां क्या कर रहा हूँ, मैं असली मूर्थी लेने आया हूँ, इस कमरे में सिर्फ हम दोनों है, धाएं, लगता है तुम्हें अपनी जान प्यारी नहीं, छचुन्दर, धड़ाक, इस म्यूजियम की स्विक्रेटी का जुम्मा हमारे उपर है, तो चलिए इसकी अगली स्टोरी सुरू करते हैं, जिसका नाम है बारूद बारूद, वो का हमें स्टेडियम पहुशना है, क्योंकि वन्डे किर्केट मैच सुरू होने वाला है, दर्सकों की सीटे खाली है, हम कहीं भी बैठ जाएं, हम यहां मैज देखने नहीं आये हैं, इसमें मिठाई नहीं, आडी एक्ष भरा है, हम इसे दर्स को की गैलरी पर छोड़ देंगे, आगे का मैज समझ गया, रसगुले पर कोई सक नहीं करेगा, टाइम से ठोने के कारण, जब मैज जारी होगा, तब यह फटेगा, और ज्यादा से ज्यादा लोग मारे जाएंगे, वो का तुम काफी कुछ सीख गए हो, मैं आका बारूद बारूद से सिफारिस करूंगा कि वो तुम्हें एरिया कमांडर पर मोट करते, आओ, वापस चलें, गाड़ी इस्टेडियम के अंदर दे चलो, उन बिदेशी टेरिरिस्ट्यों को पकड़ो, हमें तुमारे सडेंतर की खबर मिल गए थी, हेलो, बम डिफ्योज, डिवीजन आपकी यहां जरूद है, चीफ बारूद बारूद अपने अड़े पर पागल है, हमारे लिए बालडो इंपोर्टेंट है, उसे जेल से छुडाना होगा, क्यों ना हम किसी मिनिस्टर का अपरहन कर लें और उसके बतले में कोई आदमी की, और उसके बतले में अपने आदमी की रिहाई का सौधा करें, हर मिनिस्टर की सिक्रेटी के लिए कमांडो होते हैं, ये संभव नहीं है, तो फिर किसको पकड़ा जाए, चीफ बारूद बारूद हर महत्पुन आदमी को सिक्रेटी दी गई है, और जो महत्पुन नहीं है, उस पर हम सौधा नहीं कर सकते हैं, एक है, चाचा चौधरी, उसने सिक्रेटी लेने से इनकार कर दिया था, तो उसे ही पकड़ते हैं, गारी स्टार्ट करो, वो कहीं न कहीं मिल जाएगा, बीनी के लिए, कीचन के लिए, बीनी के कीचन के लिए रासन खरीता है, रुको चौधरी, ठीगने आदमी, तुम्हें हमारे साथ चलना होगा, गारी में बैठो, तुम हमारे बंदी हो, अब जीद हमारी होगी, अड़े पर पहुँचकर, चौधरी, यहां कोई खेलना खेलना, वर्दा किलिन बोल कर दिये चाओगे, और सुनो, तुम्हें कहां रखा गया है, इसका पता तुमारे मुल्क की सार इंटलिजेंस नहीं लगा सकती, होम मिनिस्टर हमारे यहां, मैं एक बुरी खबर ले कर आया हूँ, तुमारे पती को बारुद बारुद ने अगवा कर लिया है, वो उसके बदले में एक कैदी के रिहाई मांग रहा है, मैं ही उसके साथ लड़ा करती थी, अब पता नहीं उसका क्या होगा, चाचा जी भारत के लोग पर यह वेकती है, कैदी के रिहाई के बारे में कैबिनेट की मिटिंग बुलाई गई है, मिटिंग अस्तगित कर दीचिए, चाचा जी लौट आएंगे, ठीक है, मुझे तुमारी ताकत पर भरोसा है, अच्छा चलता हूँ, कोई जवाब नहीं आया, कैदी को सूट कर दो, और तभी धड़ाक, मारो, रट रट रट, गीदरो, धड़ाक, बाके अमर, अब तुम जेल में गुजारोगे, तुम्हें हमारे सीक्रेट अड़े का पता कैसे चला, यह इलेक्ट्रोनिक डिवाइस हमेशा मेरी जेब में रह यह सिस्टम सुसना देता रहता है कि हम दोनों में से कौन कहा है, चलो, जिस देश के लिए तुम काम करते हो, उसे तुम्हारा पकड़ा जाना अच्छा नहीं लगा, तो चलिए, इसकी अगले स्टोरी सुरू करते हैं, जिसका नाम है चाचा की घड़ी, मुझे लगता है कि आपकी घड़ी खड़ी हो गई है, नहीं तो यह चल रही है, टिक टिक, जोट, अगर चलती होती, तो अब तक कहा की कहा पहुँच गई होती, आपकी कलाई पर ही ना रहती, सावू, आओ, चले, डगड़ को सहर का चकर लगवा कर आते हैं, जिस तरह मैं बिना ब्याम के रह नहीं सकता, वही हाल डगड़ का है, ओ, वो लड़की मुझे रूपने का इसारा कर रही है, क्या बात है बेटी, मैं मुसीबत में हूँ, मेरी मदद कीजिए, उस कार के लोग मेरा अपरहन करना चाते हैं, रुका, आओ, बचाओ, अररे, छोड़ो उसे, हमारे चीप फिगो जो उसकार में बैठा है, इस लड़की से साधी करना चाता है, वो बुढड़क गेंगेश्टर मुझे पसंद नहीं, तुम्हें जवाब मिल गया, बाई, हमारा चीप जीसे पसंद कर देता है, उसे नहीं छोड़ता, लड़की को हमारे हवाले करो, नहीं तो, तुम गोली नहीं चला सकते, ओ, हम जमीन से उपर उठ गएं, मेरे साथियों को छोड़ दो, नहीं तो मैं तुम्हारा सीना गोलियों से छली कर दूँगा, धड़क, इस पेक्टर समालो इन कौक रोचों को, धड़क, थेंच सर, अब तुम्हें कोई परिसान नहीं करेगा, तो चलिए, इसकी अगली स्टोरी सुरू करते हैं, जिसका नाम है क्लीन बॉल्ड, सराट, धड़क, सुनजा, परिसान क्यों हो, मैं अंगारा को आउट नहीं कर पा रहा, बॉल मुझे दो, मैं उसे स्पिन बॉल फेकूंगा, और चाचा चोधरी, बॉल फेकने के लिए तियार, स्विस धड़क, आउट, जितने गुस्टे में वो है, मुझे लगता है उसकी तुफाने डिलिबरी मेरा बैट तोड़तेगी, गुस्टे से बुद्धी मारी जाती है, वो एक आगरता खो देगा, और बॉल भटक जाएगी, मुझे बाउंडरी लाइन से दोड़ सुरू करनी चाह ताकि ये फास्टेस्ट डिलिबरी हो, और वो बाउंडरी लाइन से तेजी से तोड़ते हुए आता है, सराट, जम, ओ, चार रन, उफ, वो अपने आपको किर्केट का रुस्तम समस्ता था, तो चलिए इसकी अगली स्टोरी सुरू करते हैं, जिसका नाम है हलका फुलका, ब क्या मतलब, मतलब है कि जो कुछ तुमारे जेब में हैं, वो हमारे हवाले कर दो, सारे पैसे ले लो, मगर मेरे जान छोड़ दो, ये कमाई का असान तरीका है, कुछ देर बाद, एक और सी कार, मैडम, हलकी हो जाओ, मगर मेरे पास एक पैसा भी नहीं है, ये भी तुमारे करते हो, मैं तो पहले से ही दुबला पतला हूँ, गोली मार दूंगा, पैसा निकालो, और तभी रोकेट उन पर छलांग लगाता है, सराट, भागो, चीफ, रॉला गॉला, आज कितने को हलका किया, उस्ताद, हमने काफी लोगों को लूटा, मगर एक कुट्टे ने हमारी म को मैं भूल नहीं सकता, अब इसे मरना होगा, उस बिजवान को क्यों मरना चाते हो, रॉला गॉला के मामले में टांग अडाता है, क्यों ना, पहले तुम्हें समसान भेजा जाए, ठाए, ये कैसा रहा, ओ, धड़ाक, ये तुम्हारे लिए, फटाक, अब तुम्हें कोई परिसान नहीं करेगा, तो चलिए, इसकी अगली स्टोरी सुरू करते हैं, जिसका नाम है, जै हिंद, भाइस, भाइस सबसाथी, हम भोट आपको ही देंगे, मुसीबत में, आपने हमेशा हमारी मदद की है, हमारा भोट आपको ही जाएगा, धन्यवाद, डॉन जोमो, मैं इ विश्वास रखता हूँ, भोट में नहीं, इसलिए तुम्हारे पास आया हूँ, मेरा पर्तिद्वन्दी सबसाथी लोग प्रिये नेता है, तुमने हमेशा लोगों को लूटा है, कतल और दूसरों के घर जलाए हैं, लोग तुमें कैसे भोट देंगे, डॉन जोमो, अगर मैं जीत किया, तो तुम्हें हाथियारों के लाइसेंस दिला दूँगा, यह हुई ना बात, हम मत बेटियों को अपने कबजे में लेकर तुम्हारे हक में वोट डाल देंगे, तुम 138 वोटों से जीतोगे, वाह, कौन कहता है कि वाफ़दार दोस्त अब नहीं रहें, बेन हाली है, साबू आओ, चले, हमें एक अच्छी सरकार चुनने के अधिकार का परियोग करना चाहिए, साथियों हमें पोलिंग बूत पर कबजा करना है, जिसका जोर उसी का भोट, पोलिंग स्टेशन आगे स्कुल में है, ट्रक यही खड़ा कर रखो, साबू अपने घरों को जाओ, सब अपने घरों को जाओ, नहीं, इसके फटने से आशु गैस निकलेगी, लोग भाग जाएंगे, और तभी उस आशु गैस के गोले को रोकेट छलांग लगा कर मुह में पकड़ लेता है, साबू उस ट्रक को हवा में उठा लेता है, जाओ, परजातंत हत्यारों से ज़्यादा मजबूत है, भागो, तो चलिए इसके अगली स्टोरी सुरू करते हैं, जिसका नाम है मुसीबत की जड़, चाचा जी देखो वो बैक गिरा पड़ा है, देखो इसमें है क्या, बापरे इतने रुपे, लाग से उपर होंगे, अरे इस तुमने क्यों उठा लिया, चाचा जी दौलत को आप मुसीबत कहते हैं, इतने रुपे पाकर तो हम सारी जिन्दकी अराम से गुजार सकते हैं, इस बैक को चौराहे पर ही रख दो, अब यहां खड़े हो कर देखो, यह मुसीबत है यह वर्दान, बैक इसमें क्या हो सकता ह इतने सारे रुपे, सब मेरे हैं, मैं अब लखपती हो गया, तभी धाएं, जगु के होते वे, यहां से इतना माल कौन ले जा सकता है, यह सब नोट अब मेरे हैं, जगु, ठैरो, इतने जल्दी क्या है, यह इलाका मेरा है, इसलिए यह माल मेरा है, पहले मैंने इसे इसका असली हगदार मैं हूँ, ठाएं, ठाएं, सब मर गएं, दौलत किसी को नहीं मिली, तो इस मुसीबत को कहां ले जाओं, पुलिस थाने, जिसका यह बैग होगा, वो आकर ले जाएगा, तो चलिए, इसकी अगले स्टोरी सुरू करते हैं, जिसका नाम है नोक जोक, आज तुम्हारे साथ एक सुब घटना होगी, और तुम्हारे बारे में लिखाए, आज मेरा नुकसान होगा, सही बताया है, आज मैं नया नेकलेस खर दूंगी, और तुम उसका बिल दोगे, तब ही फोन की घंटी बज जाती है, ठीक है, मिस्टर स्मीथ, मैं आपकर अमंत किया गया है, वहाँ मुझे एक महिना रुकना होगा, मेरे पीछे से घर का ख्याल रखना, मेरे पीछे से साबू और रोकेट तुम्हारी मंदद करेंगी, अगले दिन तुम पीछे से फिजुल खर्ची मत करना, और साबू, और चाचा चोधरी रोकेट से अमीर का जाता है, एक महिने बाद चाचा चोधरी लोटें, मैं आ गिया, आपका स्वागत है, मेम साहब ये दो किलो है, ठीक से तोलो, बीनी तुम इंगलिस नहीं पढ़ सकती, फिर भी मेरे पीछे से तुमने इंगलिस का अख्वार बंद नहीं किया, इसके वदले तुम हिंदी का अख्वा है, दो घंटे इंतिजार करना होगा, ये टाइम मेरे फिबरिट सीरियलो का है, पेट में चुहे किरकेट खेल रहे हैं, ओ, लाइट चली गई, बोर हो रही हूँ, अब क्या करूं, तम दीनर बना लो, हो सकता है, जब तक खाना बने, तब तक लाइट भी आ जाए, और बीन खत्म होते ही, लाइट आ गई, सौरी बीनी, भूग ज़्यादा लगी थी, इसलिए मैंने ही में स्विच आफ कर दिया था, तो चलिए, इसके अगली स्टूरी सुरू करते हैं, जिसका नाम है उरंचू, ढांको गोबर सिंग, अरे धमाका सिंग, मैंने तुझे कोई दस्त आदमी लाने को कहा था, तु ये किस चमगादर को पकर लाया है, अरे सरदार, ये चमगादर नहीं, मास्टर उरंचू है, तुम्हारे दुस्मान चाचा चोधरी को मिंटों में ठिकाने लगा देगा, हमारी सारी तलवारे और बंदू के, जब उसका कुछ न बिगार सकी, तो ये निहत्ता उसका क्या कर लेगा, तुमने अभी मास्टर उरंचू का कमाल नहीं देखा है, अच्छा, तलवार समालो और लड़ने के लिए त्यार हो जाओ, अच्छी बात है, आ जाओ, या हूँ, उरंचू ने उची चलांग मारी, ओ, वाह, उरंचू, तु सच् का काम तमाम कर देगा, आओ, मैं तुम्हें दिखाओं कि मेरा दुस्मन कहा है, वो आ रहा है, उरंचू, बीना मौका दिये, उसे मार डालो, या हूँ, और चाशा-चोदरी नीचे बैठ जाता है, और वो सीधा खुले मेन हॉल के अंदर गटर में चला जाता है, छपाक, ओ मेरा उरंचू गटर में गिर गया, अब मैं उसे कैसे निकालूं, वो गटर में बहता हुआ, सहर के बाहर गंदे नाले में गिरेगा, वहां उसे ढून लेना, तो इसी के साथ चाशा-चोदरी के ये कॉमिक्स यहीं समाप्त होती है, तो आपको ये वीडियो कैसी लगी,